Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जी जो कि आपकी पनीर की सब्जी को भी ना बिल्कुल फेल कर देगी। इतनी टेस्टी सब्जी बनाने वाले हैं हम बेसन के साथ में। तो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस लग रही है। इसे बनाने में हार्डली ट्वेंटी मिनट्स लगे हैं, यानी सिर्फ बीस मिनट में आप ये सब्जी बना करके रेडी कर सकते हो। आप किसी भी गेस्ट को सर्व करोगे ना, वो उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमारा मेन इंग्रेडिएंट है बेसन। तो मैंने यहाँ दो कप जो है बेसन ले लिया है। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, डालेंगे नमक और थोड़ा सा बेकिंग सोडा या फिर बेकिंग पाउडर, दोनों में से आप किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। अब हम डालेंगे इसमें मठा यानी कि छाछ। आप चाहो तो दही का भी यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे मठा का यूज़ किया है यानी कि छाछ का यूज़ किया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। एक इसका हमें एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार करना है। मेरा पेस्ट अभी थोड़ा सा थिक है, इसलिए मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। आप चाहो तो दही या मठे के साथ ही इसको पूरा बेस तैयार कर सकते हो। तो अभी हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हो ये बहुत अच्छे से जो है मिक्स हो चुका है। अब मैं आपकी कंसिस्टेंसी एक बार चेक कराती हूँ। तो अब देखिए हमें इस तरीके की कंसिस्टेंसी चाहिए। अब हम इसको स्टीम करेंगे। तो स्टीम के लिए आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं। मैं इसमें केक बनाती हूँ इसलिए मैंने इस बर्तन का यूज़ किया है। तो अब इसे अच्छे से आप ग्रीस कर लीजिए। अब हमारे पेस्ट को हम इसके अंदर डाल देंगे। तो आप देख सकते हो पेस्ट हमारा बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना है। दस मिनट के लिए स्टीम करेंगे। दस मिनट में बहुत इजीली स्टीम हो जाएगा। कवर करके इसे स्टीम करने के लिए रख देंगे। अब ग्रेवी की तैयारी करते हैं। तो पैन में डालेंगे ऑयल। ऑयल जब गर्म हो जाए तब इसमें प्याज ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ दो प्याज को काट करके डाल दिया है। अब डालेंगे थोड़ा सा लहसुन। अब इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमें इनको हल्का हल्का फ्राई करना है, यानी कि सिर्फ इतना फ्राई करना है कि इसका कलर चेंज हो जाए। बहुत ज़्यादा ओवर फ्राई मत कीजिए वरना ये जल जाएगा और उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। जैसे ये फ्राई हो जाए इसमें डालेंगे तीन चार हरी मिर्ची। अच्छे से इन्हें भी पका लेंगे। जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा हम इसमें मलाई ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ मेरी प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसमें मलाई ऐड कर दी है। मैंने यहाँ पे तीन से चार चम्मच मलाई ऐड किया है। अगर मैं कप के हिसाब से बताऊँ तो मैंने यहाँ पे आधा कप जो है मलाई ऐड किया है। अब हम इसे थोड़ी देर लगातार चलाते रहेंगे ताकि आपकी मलाई है फटेगी नहीं और बहुत अच्छे से इसका टेक्सचर बन करके रेडी हो जाएगा। तो आप देख सकते हो मलाई में जैसे ही बबल्स आने लग जाएंगे यानी कि अच्छे से बॉईल हो जाएगी तब हम इसे बंद कर देंगे। अभी आप देख सकते हो मलाई हमारी अच्छे से पक चुकी है। गैस को हम ऑफ कर देंगे। थोड़ी देर इसे ठंडा होने देंगे। उसके बाद एक ट्रांसफ़र कर लेंगे इसको एक जार में। तो आप देख सकते हो ये बहुत अच्छे से ठंडी हो चुकी है। अब मैं इसे जार में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। अब हमने इसे ट्रांसफ़र कर लिया। अब हमारा जो ढोकला है या फिर मैं ये कहूँ कि जो हमने बेसन को स्टीम करने रखा था वो बन करके बिल्कुल रेडी हो चुका है, स्टीम हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे और छोटे छोटे पीसेस में कट करेंगे। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ प्लेट में।
देखिए कितना इजीली जो हमारा ये बैटर है वो निकल करके तैयार हो चुका है। बैटर का हमने जो ढोकला बेस बनाया था वो रेडी हो चुका है। अब हम इसको छोटे छोटे पीसेस में कट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसको पनीर वाली शेप में कट किया है, यानी कि छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप चाहो तो अपनी मर्ज़ी से कोई भी शेप इसे दे सकते हो। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है, बहुत ज़्यादा ईजिली ये कट हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है, बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी है। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा स्पॉन्जी है, ये देख सकते हैं आप, बहुत स्मूथली स्पॉन्ज हो रहा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। चलिए तड़के की तैयारी करते हैं। तो एक पैन में गर्म करेंगे थोड़ा सा ऑयल, साथ में डालेंगे काली मिर्ची, थोड़ी सी लौंग, थोड़ी सी दालचीनी और दो तीन तेज पत्ते। अब हम इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हल्का सा जैसे चटकने लगे आप डालिए सा जीरा और थोड़ी सी राई। इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हमने जो ग्रेवी तैयार की थी वो इसमें हम ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि जो आपकी ग्रेवी है वो तेल में अच्छे से मिक्स हो जाए, यानी कि तेल में अच्छे से पक जाए। अब हम इसे अच्छे से तेल में थोड़ी देर भुन जाने देंगे। अब हम डालेंगे मसाले। तो पहले डालेंगे हम लाल मिर्ची पाउडर, अब हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर, साथ में डालेंगे नमक। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हल्दी आपको इसमें नहीं ऐड करनी है, जो आपकी लाल मिर्ची है ना वही इसमें बहुत अच्छा कलर लेके आएगी, तो आपको और कुछ इसमें नहीं ऐड करना है। ग्रेवी हमें इसी तरीके की रखनी है, बहुत टेस्टी ग्रेवी है ये। अब हम इसे ऐड करेंगे दूध। ये जो ग्रेवी है वो दूध में ही पकेगी और बहुत ज़्यादा टेस्टी आपकी सब्ज़ी बनेगी। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे बॉयल आने तक पकाइए, यानी कि जैसे ही इसमें इस उबाल आने लगता है, यानी कि बहुत अच्छे से इसमें ये जो बबल्स हैं वो आने लगते हैं, यानी कि आपकी जो ग्रेवी है वो अच्छे से पक रही है। थोड़ा सा और पकाएंगे, फिर हम इसमें सब्जी ऐड करेंगे, यानी कि जो हमने बेसन के पीसेस बनाए हैं कट करके उनमें डाल देंगे। दस मिनट तक आप इसे अच्छे से पकाइए और आपकी जो सब्जी है वो बन करके बिल्कुल तैयार हो जाएगी। तो अभी हम इसे थोड़ी देर के लिए अच्छे से पका लेंगे। अच्छे से मिक्स करिए ताकि जो आपकी ग्रेवी है वो आपकी जो सब्जी है वो अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। अब आप देखोगे कि बहुत अच्छे से जो है हमारी यहाँ पे सब्जी पक चुकी है, ग्रेवी हमारी गाढ़ी हो चुकी है, हमारे जो बेसन है उसने हमारी ग्रेवी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। गैस को ऑफ कर देंगे, साथ में डालेंगे धनिया, अच्छे से करेंगे मिक्स और निकालेंगे इसे सर्विंग के लिए। तो चलिए सर्विंग के लिए निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं आप हमारी जो सब्जी है वो कितनी ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बन करके रेडी हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा शानदार ये सब्ज़ी है। अगर आप किसी को सर्व करोगे ना तो वो अपनी उंगलियों को चाटता रह जाएगा। थोड़ा सा आप धनिए के साथ और थोड़ी सी मलाई के साथ इसे सर्व कीजिए, लोगों को खाने में मज़ा आ जाएगा। तो गाइज़ बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। साथ में रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।